नमस्कार दोस्तों, चलिए करते हैं vaibhav global limited share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं इस शेयर में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं vaibhav Global में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो 376 का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, ये वाला जो जोन है, ये जोन इस शेयर के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। पहले इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया था, फिर इस शेयर में गिरावट आई थी। गिरावट के बाद जब उछाल आई तो वापस से आप देखो इस शेयर ने इसी जोन में रेजिस्टेंस फेस किया और अभी भी आप देख सकते हो जब इस शेयर में तेज़ी देखने को मिली तो इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि 376 का लेवल vaibhav Global के लिए एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस लेवल है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो इस शेयर में थ्री थर्टी रुपीज़ का जो जोन है, ये वाला जोन, ये जोन एक अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर पहले भी इस शेयर ने सपोर्ट लिया था और अभी भी आप देखो ये शेयर इसी लेवल्स के इधर टिका हुआ है। तो यहाँ पर थ्री थर्टी रुपीज़ का जोन एक अच्छा सपोर्ट है vaibhav Global में। पर दोस्तों अगर इस शेयर में कोई बहुत बड़ी गिरावट आ जाती है तो यहाँ पर 294 का ये वाला जो सपोर्ट लेवल है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो इसी लेवल पर इस शेयर ने मल्टी टाइम सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पर 294 का लेवल भी एक अच्छा सपोर्ट है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को अप्लाई करूंगा, MACD और RSI। तो यहाँ पर जब तक दोनों इंडिकेटर्स अप्लाई हो रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि vaibhav Global जैसे शेयर्स पे मैं रेगुलरली टेक्निकल एनालिसिस का वीडियो लाता हूँ। अगर हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों MACD indicator में पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहा है। इसका यह अर्थ है कि MACD bullish है, RSI भी बुलिश है, दोनों इंडिकेटर बुलिश दिखाई दे रहे हैं। पर दोस्तों यहाँ पर RSI जो है वो ओवरबॉट जोन में आ गया है, तो यहाँ पर हमें एक छोटा सा कंसोलिडेशन भी देखने को मिल सकता है, पर फिर भी हम कह सकते हैं दोनों इंडिकेटर बहुत ज़्यादा बुलिश दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर मुझे लगता है अगर ये शेयर 380 के ऊपर गया तो आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों शॉर्ट टर्म में ये शेयर 440 रुपीज़ से लेके 500 रुपीज़ तक भी जा सकता है। और दोस्तों अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पर हमें एक कंसोलिडेशन या फिर गिरावट भी देखने को मिल सकती है। इसलिए अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है इस शेयर में तो आप 329 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।